दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सरोइलेक्टिक इंजेक्शन मोल निघ मशिन के बारे दोस्तों किसी भी मशिन को मुड्री ज़िंड के लिए दो तरिके का मुवेंट चाहिए थे लीनियर प्सक्रैव और राउंड मुवेंट चायए और लीनियर चाहिए Mold closing, ejector के लिए injection के लिए है हैं हाइड रोलिक में यह हमें मिल जाता है हाइड रूलिक स्लेंडर से ठीक है और जो सर्वय लैक्टिकल इंजेक्शन मॉन लिंग मस्कीन है है उनमें मिलेगा हमें इस सिध्धान से हैं ठीक है दोस्तों जैसे में इस नट को मौव करा रहा हूं ठीक है कि इस प्रोसेस के साथ में यह मशीने वर्क कर दी है इसमें क्या होगा इस मोटर होगा जो इस कुरू के दोरा फिट रहेगा और इसमें छोटी-छोटी बॉल होगी और इसके ऊपर पूरा सिस्टम मोव करेगा दोस्तों जब यह कि इस क्रूब करेगा तो यह एरिया फिक्स है तो इसके जब हम इसे मोव कराएंगे तो यह एरिया आगे की तर मोव करेगा ठीक है इस इस मोवमेंट का हम यूज करते हैं ठीक है इस मोवमेंट के दुबारा ही इन्जेक्शन इजेक्टर मोल्ड क्लोजिं सिस्टम वर करता है ठीक है दोस्तों जैसे हम इसे आगे की तरफ मोव करते हैं तो मोल्ड क्लोज होता है तब यह जब यह चीज आगे की तरफ मोव होगी तो हम इसी सेम यही सिच्वेशन क्रियेट हो जाइगी ठीक है अब जो राँंड मोवमेंट चाहिए जो वर्टिकल चार्जिंग के लिए चाहिए वह हमारा में सर्वो मोटर सर्वो जो इलेक्ट्रिक मोटर है ठीक है उसके दोबारा प्रापत हो खाए अब हम बात करेंगे सरवोईलेक्टिक मोटर और द्राइव के बारे, जो ड्राइव जो हमारे किसी मोटर परर महते हैं, वह हम मटभिनहें 120 इन्ठी ऑप अपक Сейчас पर ज्रीक टर्फेश ठेगा है, एपक》 मतलited फ्रीक्वेंशी को ही कम जधा baking, कि हम किसी मॉटर के आरपीयम चेंज कर सकते हैं और ठीक है जो ड्राइव के दोबार हम जीरो से हम चेंज कर लेते हैं तो इससे दोस्तों में फैदा यह होता है जितना हमें प्रेशर चाहिए उस प्रेशर की रिक्वार्मेंट के अनुसार हमारा पावर कंजेप्शन कम होने ल बंद हो जाती है ठीक है तो फिर यह आप सी प्रोसेस समझी गए होगे ठीक है फिर हम सरवों मोटर थोड़ा जो अपनी एलेक्ट्रिक मोटर होती है तो थोड़ा अलग होता है इसमें ब्रीक उनिट होती है मोटर होती है और एनकोडर को काम होता है कि वय को बताए काइगा और धोड़तों क्यूंकि इस Head susceptible क्या कर सकते हैं और ब्रीक के थेoure ही हम इसकी स्पीड़ कर सकते तो यह थोड़ा इलेक्ट्रिक मोर्टर से अलग होती है अब हम बात करेंगे अगर कोई मशीन है सिंपल इलेक्ट्रिक मोर्टर लगी है और वह 100% में चल लिए और उसमें अगर हम सर्वर ड्राइब यूज करें तो उसमें अगर हमारी सर्वर ड्राइब है और सर्वर ही मोटर है तो हम 40% तक पावर सेविंग कर लिए अगर हमारी सर्वर इलेक्ट्रिक मशीन है वह हम 50% तक जा सकते हैं तो टोटल मोटर कितनी होते हैं दोस्तों देखो मोल्ड क्लैंपिंग के लिए एक अनवी मोटर आएगी उसमें मोल्ड थिकनेस के लिए इलेक्ट्रिक मोटर यह चाहिए यहाँ पर सर्वर मोटर नहीं चाहिए फिर इजैक्टर के लिए दो सर्वर मोटर चाहिए यानि के क्लैंपिंग हुंएं तीन सर्वों मोटर हो गई और एक होगी एलेक्रिक मॉटर सिंपल थी थे इन्जेक्शं के लिए दो सर्वों मोटर चाहिए चार्जिंग के लिए एक चाईये ठीक है थिक दोसा इंजेक्शन software के लिए एक स्वहर चाहिए और हिडोडिक पर किसी लिए इसमें टॉटल नाइन मोटर में और इन में साथ सर्वह क्ल cannabis की और चार्जिंग की मोटर हमो थोड़ा बड़ी होते हैं बाखे मोटर से अब दोस्तों अब हम बात करते हैं कि यह पावर सेविंग हो कैसे जाती है दिए दोस्तों हो दिखें से है हमारा जो क्लैंपिंग है मोल्ड क्लैंपिंग और मट्रियल चार्जिंग दिखेंग इसमें ही पावर सबसे जगती है छार्जिंग मे के सबसे जदा लगती कि मोल्ड क्लैंपिंग में मैं जहां पर पूरा टने जाता हैं वह ऑँए आपके ही पावर ज़ादा ही अथिके दौस्तों जो सीम्पर मटर होती हूँ एक ही आरपीम के साथ मोव करती सु q-rayWeam यूशे के इसी के साथ मोव करेगी जबके इजैक्टर है और کॉलिंग टाइम जहां पहर मंशीन कोई वरक नहीं सिर्फ कूलिंग रखती है वाहां भी यूशा पे इप自ant लि arenas तो तो जो हमारा कुलिंग टाइम चलता रहता है इस में most stopping हो जाती है और ejector के समय इसके RPM कम होने लगेंगे यानिके 60 RPM तो यहां भी अगर हम servo drive servo motor लगते हैं तब हम power को save करने लगते हैं ठीक है दोस्तो यह आपको काफी समझ में आ गया और मेरा वीडियो काफी अच्छा लगा ठीक है दोस्तो